हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज है 21 जनवरी और आज के वीडियो में हम 21 जनवरी से संबंधित करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। इस वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इस वीडियो की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस को रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, भारत का पहला three X platform wind turbine generator यानी कि डब्ल्यू टी जी किस राज्य में स्थापित किया गया? तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट होगा, कर्नाटक में। अगला है, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन बने? तो ये बन गए हैं शुभमन गिल। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा। दोस्तों यूपी करंट अफेयर्स की लास्ट सिक्स मंथ की यानी जुलाई 2022 से दिसंबर 2022 तक की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से आप इस PDF ebook को डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो PDF ebook है इसमें सारे क्वेश्चंस उत्तर प्रदेश करंट अफेयर्स के हैं, यानी यूपी से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसको इसमें कवर किया गया। करंट अफेयर्स के अलावा यूपी जीके के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उसको भी इसमें कवर किया गया है। तो अगर इसे डाउनलोड करनी है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, न्यूजीलैंड के पीएम कौन हैं जिन्होंने अगले महीने अपने पद से इस्तीफा देने की घोषणा की है? तो जैसिंडा अर्डन ये जो है वर्तमान में न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं। अगला है, हाल ही में भारत के पहले राष्ट्रीय मूल्यांकन नियामक परख को किसने अधिसूचित किया है? तो एनसीईआरटी ने। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट होगा। अगला है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 जनवरी को। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा। अगला है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच विदेश नीति और सुरक्षा वार्ता का पांचवां संस्करण सियोल में आयोजित किया गया? तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट होगा, दक्षिण कोरिया में। अगला है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद द्वारा पाकिस्तान के किस आतंकवादी को वैश्विक आतंकवादी यानी कि ग्लोबल टेररिस्ट के रूप में सूचीबद्ध किया गया? तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट होगा, अब्दुल रहमान मक्की को। अगला है, हाल ही में बिहार के किस जिले में एएसआई द्वारा 1200 साल पुराने दो लघु स्तूपों की खोज की गई है? तो कहाँ पे? तो ध्यान रखना है, ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट होगा, नालंदा जिले में। और ये जो स्तूप हैं किससे संबंधित हैं? तो भगवान बुद्ध से ये संबंधित हैं। अगला है, कौन से ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता नीलमणि फूकन का हाल ही में निधन हो गया? तो ये जो है छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार के विजेता थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। तो दोस्तों ये कल के क्वेश्चंस थे जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन।
आज का सेशन शुरू करने से पहले हम एक छोटा सा टॉपिक है नोबेल पुरस्कार 2022 के, इनको जो है रिवाइज करते हैं। तो चिकित्सा के क्षेत्र में ध्यान रखेंगे इस बात को, 2022 के नोबेल पुरस्कार हैं। चिकित्सा के क्षेत्र में स्वांते पेबो को दिया गया। भौतिकी की बात करें तो Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जेलिंगर, इनको दिया गया है भौतिकी के क्षेत्र में। केमिस्ट्री की बात करें तो Caroline Bertozzi, K Barry Sharpless, Morten Meldal को। रसायन के क्षेत्र में साहित्य की बात की जाए तो एनी एनॉक्स को साहित्य के क्षेत्र में। शांति के क्षेत्र में तो एल एस बालियात्स्की और रूसी मानवाधिकार संगठन है मेमोरियल और यूक्रेनी मानवाधिकार संगठन है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टीज, ये दिया गया है शांति के क्षेत्र में। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में किसको दिया गया तो Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डाइबविक, तो इन तीन व्यक्तियों को दिया गया है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। तो सभी याद रखेंगे, चिकित्सा और साहित्य ये एक एक व्यक्ति को दिया गया है, तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा इनका नाम, तो ये सारे आपको अच्छे से याद रखने हैं। चलिए अब शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा, प्रवीण शर्मा को। दोस्तों हाल ही में प्रवीण शर्मा को स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण यानी आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया। जो प्रवीण शर्मा है ये 2005 बैच के भारतीय रक्षा सेवा इंजीनियर्स के अधिकारी हैं। उन्हें पाँच साल की अवधि के लिए सेंटर, सेंट्रल स्टाफिंग स्कीम के तहत इस पद पर नियुक्त किया गया। राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? तो वर्ष 2018 में इसका गठन किया गया था। तो ध्यान रखना है आपको, राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण जो है इसके निदेशक के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो हाल ही में प्रवीण शर्मा को। और जो ये प्रवीण शर्मा हैं ये पाँच साल की अवधि के लिए जो है इस पद पर बने रहेंगे। तो वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे प्रवीण शर्मा का नाम। अगला है, हाल ही में दुनिया की सबसे ज़्यादा उम्र की इंसान कौन बनी? तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ए, मारिया ब्रानियास मोरीरा। यहाँ पर जो आप इमेज देख रहे हैं ये जो है अभी दुनिया की सबसे ज़्यादा उम्र की जीवित इंसान बन गई हैं, यानी इनके नाम पर ये रिकॉर्ड अभी दर्ज हो गया। दोस्तों हाल ही में 115 साल की है ये, एज ध्यान रखनी है, 115 साल की एक महिला है जिन्होंने एक नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। तो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड क्या है? सबसे ज़्यादा उम्र की जीवित महिला। अभी ये जो है फिलहाल स्पेन में रह रही हैं और ये वैसे अमेरिकी मूल की हैं। नाम क्या है? मारिया ब्रानियास मोरीरा इनका नाम है, ध्यान रखेंगे इस बात को। और ये जो है अब दुनिया की सबसे ज़्यादा उम्र की जीवित इंसान बन गई हैं। दोस्तों कुछ दिन पहले आपको परसों के वीडियो में बताया था शायद कि अभी जो है दुनिया की जो सबसे उम्र की इंसान थी लूसिल रैंडन, इनकी जो है मृत्यु हो गई थी और जो फ्रांस की लूसिल थी इनकी उम्र थी 118 साल, इनकी उम्र हो गई थी। तो उनके बाद जो है अब जो मारिया ब्रान्यास मोरेरा है ये दुनिया की सबसे ज़्यादा उम्र की जीवित इंसान बन गई हैं। ठीक है, अगर आपसे इस तरह से पूछ लिया जाए कि जीवित महिला कौन बनी तो भी यही होंगी मारिया ब्रानियास मोरेरा। और अगर पूछा जाए कि जीवित इंसान कौन है प्रेजेंट टाइम में सबसे ज़्यादा उम्र का, तो भी होगा मारिया ब्रानियास मोरेरा। दोस्तों जो मारिया ब्रानियास मोरेरा है ये स्पेन में रह रही हैं इस टाइम पे और इनका जो जन्म है वो अमेरिका के कैलिफोर्निया राज्य के सैन फ्रांसिस्को शहर में हुआ था। कब हुआ था? तो 4 मार्च 1907 को इनका जन्म हुआ था और इस समय इनकी जो एज है वो 115 साल और 10 महीने है। तो ये आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अभी कुछ महीने पहले, कुछ महीने पहले निधन हुआ था जो दुनिया का सबसे उम्र का, सबसे उम्र की जीवित इंसान थी और नाम उनका था केन तनाका और वो कहाँ के थे? वो जापान के थे। ठीक है, उसके बाद उनका जब निधन हुआ तो जो फ्रांस की लूसिल रैंडन है ये सबसे उम्र की जीवित इंसान बनी थी और अभी जो है इनका भी निधन हो गया है और अब ये रिकॉर्ड हो गया है मारिया ब्रानियास मोरेरा के नाम पे। तो इनका नाम अब आपको याद रखना है। अगला है, किस ब्रिटिश भारतीय को हाल ही में freedom of city of London award से सम्मानित किया गया? तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बी मनीष तिवारी को। दोस्तों हाल ही में ब्रिटिश भारतीय उद्यमी है मनीष तिवारी, मनीष तिवारी इनको freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया। वह जातीय अल्पसंख्यक केंद्रित मार्केटिंग एजेंसी के संस्थापक भी हैं। ये अवार्ड अगर इंडिया की बात करें तो, तो भारत के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, इनको ये अवार्ड दिया जा चुका था और अभी ब्रिटिश भारतीय हैं उद्यमी मनीष तिवारी, उनको ये अवार्ड दिया गया। अवार्ड का नाम ध्यान रखना है freedom of the city of London award, ठीक है, किसको मिला है? तो मनीष तिवारी को, ये ब्रिटिश भारतीय उद्यमी हैं। दोस्तों इसके अलावा यानी कि भारत के बाहर की बात करें जो प्रमुख व्यक्ति हैं उनमें से जो दिवंगत नेता है नेल्सन मंडेला, आप लोग ने इनका नाम सुना होगा, इनको ये अवार्ड मिल चुका है। माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक बिल गेट्स को भी ये अवार्ड दिया जा चुका है। Manish Tiwari here and now 365 नामक एजेंसी के भी संस्थापक हैं। तो नाम ध्यान रखेंगे मनीष तिवारी का, इनको जो है अभी freedom of the city of London award से सम्मानित किया गया। और ये कौन है? तो ये एक उद्यमी है, एक बिजनेसमैन है। अगला है, हाल ही में मानव सेवा के लिए बहरीन का आईएसए अवार्ड किसे प्रदान किया गया? तो ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा, डॉक्टर सैंडुक रुइट को। दोस्तों हिमालयन मोतियाबिंद परियोजना के, ठीक है, हिमालयन मोतियाबिंद परियोजना के सह संस्थापक डॉक्टर सैंडुक रुइट, इनको जो है अभी मानव सेवा के लिए बहरीन के सर्वोच्च नागरिक सम्मान आईएसए अवार्ड से सम्मानित किया गया। इस पुरस्कार में क्या होता है तो एक मिलियन डॉलर धनराशि दी जाती है, एक प्रमाण पत्र दिया जाता है और एक स्वर्ण पदक दिया जाता है। डॉक्टर रुइट दूर के नेत्र शिविरों में उच्च गुणवत्ता वाले माइक्रो सर्जिकल ऑपरेशन के विशेषज्ञ हैं। उन्होंने आधुनिक नेत्र चिकित्सा को एशियाई, अफ्रीकी और लैटिन अमेरिकी देशों के लिए सस्ता और सुलभ बनाया है। तो आपको इनका भी नाम याद रखना है, डॉक्टर सैंडक रुइट। इनको जो है अभी मानव सेवा के लिए बहरीन का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है आई ए आई एस ए अवार्ड, ठीक है, कौन सा अवार्ड है तो I S A I S A award से इनको जो है अभी सम्मानित किया गया है। ठीक है, ध्यान रखेंगे आप। और आप लोगों ने इस परियोजना को सुना होगा, हिमालयन मोतियाबिंद परियोजना, तो इसके ये सह संस्थापक हैं। ठीक है, डॉक्टर सैंडुक रुइट, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला है, भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत भारत में पहले ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन कब किया जाएगा? तो भारत में पहले ग्लोबल टूरिज्म समिट का जो आयोजन है वो किया जाएगा 10 से 12 अप्रैल 2023 के बीच। दोस्तों भारत के जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत देश में पहले ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन 10 अप्रैल से 12 अप्रैल 2023 के मध्य किया जाएगा। इसका आयोजन भारत के पर्यटन मंत्रालय और भारतीय उद्योग परिसंघ के सहयोग से किया जाएगा। इस ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन वैश्विक व्यवसायों, थिंकर्स और पॉलिसी मेकर्स को एक मंच पर लाने और भारत में पर्यटन के नए अवसरों की तलाश करने के लिए किया जाएगा। यानी अगर कहा जाए कि इसका उद्देश्य क्या है तो यही इसका उद्देश्य है कि जो वैश्विक व्यवसाय हैं, थिंकर्स हैं और जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनको एक मंच पर लाना और भारत में पर्यटन के नए अवसरों की तलाश करने के लिए जो है यही इसका उद्देश्य है। इस समिट का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? तो नई दिल्ली के प्रगति मैदान में इसका आयोजन किया जाएगा। ध्यान रखना है आपको कि भारत में पहली बार ग्लोबल टूरिज्म समिट का आयोजन किया जाएगा 10 से 12 अप्रैल 2023 के बीच। कहाँ पे? नई दिल्ली में होगा। और कौन सा मंत्रालय जो है इसका आयोजन करेगा? तो ध्यान रखना है पर्यटन मंत्रालय और भारतीय उद्योग परिसंघ के सहयोग से इसका आयोजन किया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे नई दिल्ली की बात है तो नई दिल्ली के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रिवाइज करते हैं। तो एक क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है कि भारत के सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों का जो संग्रहालय बनाया जा रहा है वो कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो नई दिल्ली में बनाया जा रहा है भारत के सभी पूर्व प्रधानमंत्रियों का संग्रहालय, ये ध्यान रखेंगे। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल नीति में ई साइकिलों को शामिल करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया? राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में तो दिल्ली बन गया है। ठीक है, ध्यान रखना है ई इलेक्ट्रिक व्हीकल नीति में ई साइकिलों को शामिल करने वाला। इसके अलावा ध्यान रखना है देश का पहला वर्चुअल स्कूल कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो देश का जो पहला वर्चुअल स्कूल है वो दिल्ली में लॉन्च किया गया, इसको ध्यान रखना है आपको। और इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दिल्ली का जो राजपथ मार्ग था उसका नाम अभी चेंज हुआ और क्या नाम कर दिया गया है? तो कर्तव्य पथ, कर्तव्य पथ जो है उसका नाम कर दिया गया है। ठीक है, याद होगा आपको राजपथ का नाम बदला और कर्तव्य पथ उसका नाम कर दिया गया। इस चीज़ को ध्यान रखना है। और दोस्तों इसके अलावा सरकारी स्कूलों में हॉबी हब स्थापित करने की जो परियोजना है वो दिल्ली सरकार ने लॉन्च की, ये क्वेश्चन भी आप यहाँ से याद रखेंगे। अगला है ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में किस भारतीय को ग्लोबल लेवल पर दूसरी रैंक प्राप्त हुई? तो ये जो रैंक मिली है वो है मुकेश अंबानी को। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा। दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो चेयरमैन हैं और मैनेजिंग डायरेक्टर हैं मुकेश अंबानी, इनको जो है अभी ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में ग्लोबल लेवल पर नंबर टू और भारतीयों में नंबर वन स्थान दिया गया। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स उन सीईओ को ग्लोबल लेवल पर मान्यता देता है जो कर्मचारियों, निवेशकों सहित सभी हितधारकों और व्यापक समाज की जरूरतों को संतुलित करके व्यावसायिक मूल्य का निर्माण करती है। यानी दोस्तों एक क्या है, एक इंडेक्स है, एक सूची अभी जारी की गई है। ठीक है, तो कौन सी सूची है? तो ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स। ये जो ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स है 2023 का है और किसके द्वारा जारी किया गया? तो ब्रांड फाइनेंस के द्वारा ये जारी किया गया। अभी बात करें कि पहले स्थान पर कौन रहा, तो अमेरिकी टेक लीडर हैं एनवीडिया के जेनसेन हुआंग। ये इस रैंकिंग में तिरासी बीजीआई स्कोर के साथ पहले स्थान पर है। और जो मुकेश अंबानी हैं इनको कितना स्कोर मिला? तो इक्यासी दशमलव सात बीजीआई का स्कोर मिला है मुकेश अंबानी को और ये ग्लोबल स्तर पर सेकंड पोजीशन पर है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ से कि जो ब्रांड फाइनेंस द्वारा जारी किया गया है इंडेक्स, ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023, इसमें किसको दूसरा स्थान मिला? तो ध्यान रखेंगे मुकेश अंबानी को। काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ग्लोबल स्तर पर दूसरा स्थान मिला है तो पूछा जा सकता है। अगला है, हाल ही में किस राज्य में पेंटेड बैट के नाम से जाना जाने वाला एक दुर्लभ नारंगी रंग का चमगादड़ देखा गया? तो यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ए, छत्तीसगढ़ में। दोस्तों छत्तीसगढ़ के बस्तर में कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान के पराली बोडल गांव में केले के बागान में एक पेटेंट पेंटेड पेंटेड बैट के नाम से जाना जाने वाला दुर्लभ नारंगी रंग का चमगादड़ देखा गया। अब ये जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये जो चमगादड़ है ये विलुप्त प्राय प्रजाति की श्रेणी में रखा गया है। दोस्तों ये जो पेंटेड बैट का वैज्ञानिक नाम क्या होगा, यानी इसका पेंटेड बैट इसका सामान्य नाम है और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है, तो कैरीवोला पिक्टा इसका वैज्ञानिक नाम है। जैसे कोई भी चीज़ होती है तो उसका साइंटिफिक नेम होता है, जैसे आम हो गया, आम साधारण है, आम का जो साधारण नाम है आम है, लेकिन अगर वहीं बात करें कि साइंटिफिक नेम क्या होगा आम का, तो मैग्नीफेरा इंडिका ये इसका साइंटिफिक नेम है। इसी तरह से और भी कई सारे नाम होते हैं, जैसे बरगद हो गया, बरगद सामान्य नाम है और बरगद का फाइकस बगेल्सस ये इसका साइंटिफिक नेम होता है। तो इसी तरह से जो ये चमगादड़ है पेंटेड बैट, इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है कैरीवोला पिक्टा। दोस्तों ये जो प्रजाति है ये वैश्विक स्तर पर विलुप्त प्राय की श्रेणी में रखी गई है। ये प्रजाति आमतौर पर बांग्लादेश, ब्रुनेई, बर्मा, कंबोडिया, चीन, इंडोनेशिया, मलेशिया, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड और वियतनाम में पाई जाती है। भारत की अगर हम बात करें तो भारत में ये कहाँ कहाँ पर देखी गई है, तो भारत की बात की जाए तो अभी तक ये पश्चिमी घाट, केरल, महाराष्ट्र, ओडिशा और छत्तीसगढ़ की कांगेर घाटी में देखी गई है। तो ध्यान रखेंगे आपको कि अभी जो है एक दुर्लभ नारंगी रंग का एक चमगादड़ देखा गया है। इसका नाम क्या है? तो पेंटेड बैट इसका नाम है और इसका वैज्ञानिक नाम है केरीवोला पिक्टा। अब यहाँ पर आपको इमेज दिखाएंगे इस पेंटेड बैट नाम के चमगादड़ की। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का ये चमगादड़ होता है, नारंगी और ब्लैक का। अगला है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित प्रभाबेन शोभक चंद शाह का बानवे साल की उम्र में निधन हो गया। ये किस क्षेत्र से संबंधित थी? तो ये जो है एक फेमस सामाजिक कार्यकर्ता थी। दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित प्रभाबेन शोभकचंद शाह का 18 जनवरी 2023 को बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। प्रभाबेन शोभकचंद शाह केंद्र शासित प्रदेश दादर और नगर हवेली, दमन और दीव की एक सामाजिक कार्यकर्ता थी। इनको जो है प्रभाबेन शोभकचंद को दमन की दिव्या के नाम से जाना जाता था। ये ध्यान रखेंगे, दमन की दिव्या के नाम से जाना जाता था। उन्होंने गरीबों के लिए कैंटीन का आयोजन किया और गुजरात बाढ़ पीड़ितों की सहायता के लिए अखिल भारतीय महिला परिषद के वट्टा बैंक का भी समन्वय किया था। 2022 में प्रभाबेन शोभकचंद शाह को दादरा और नगर हवेली, दमन और दीव में सामाजिक कार्य के लिए भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। तो ध्यान रखेंगे आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो प्रभाबेन शोभकचंद हैं इनका हाल ही में निधन हो गया, ये कौन थे? तो ये जो है एक जानी मानी एक प्रमुख सामाजिक कार्यकर्ता थी। इन्हें जो है दमन की दिव्या के नाम से जाना जाता था, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। और इनको जो है 2022 में पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे आप। अगला है, हाल ही में कौन मैरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर चुनी जाने वाली पहली भारतीय अमेरिकी बनी? तो ये बन गई हैं अरुणा मिलर। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट होगा और यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। भारत के हैदराबाद में जन्मी अरुणा मिलर ने अमेरिका में इतिहास रचा। वह अमेरिका के मैरीलैंड राज्य की पहली भारतीय अमेरिकी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है। उन्होंने भगवत गीता पर हाथ रख के शपथ ली और पद संभाला। मिलर ने राज्य के दसवें लेफ्टिनेंट गवर्नर के रूप में शपथ ली है। मिलर की उम्र अट्ठावन साल है। उन्होंने एक उद्घाटन भाषण में अपनी सफलता का श्रेय अपने परिवार को दिया, जो भारत से संयुक्त राज्य अमेरिका में आकर बस गए थे। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है इनका नाम कि भारत के हैदराबाद में जन्मी है अरुणा मिलर और ये जो है अमेरिका के मैरीलैंड राज्य की पहली भारतीय अमेरिकी लेफ्टिनेंट गवर्नर बनी है। तो नाम ध्यान रखना है आपको, नाम क्या है? अरुणा मिलर। अगला है, हाल ही में किस आईआईटी के इंक्यूबेटेड फर्म ने एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस विकसित किया? तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, आईआईटी मद्रास। दोस्तों भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान है आईआईटी मद्रास। तो आईआईटी मद्रास के इंक्यूबेटेड फर्म ने एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भारोस, भार ओएस विकसित किया है। यह ऑपरेटिंग सिस्टम यूजर्स को हाईटेक सिक्योरिटी और प्राइवेसी प्रदान करता है। नए ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस के बारे में कहा जा रहा है कि यह भारत के 100 करोड़ मोबाइल फ़ोन यूजर्स को लाभान्वित कर सकता है। भरोस यानी कि भरोस B H A R O S operating system कहे जाने वाले सॉफ्टवेयर को commercial off the shelf device पर इंस्टॉल किया जा सकता है। यह यूजर्स के लिए एक सुरक्षित वातावरण प्रदान करता है और आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक महत्वपूर्ण टूल साबित हो सकता है। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान है आईआईटी मद्रास, इसने जो है अभी एक स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम को विकसित किया है। नाम क्या है तो ध्यान रखना है आपको भार ओएस, भरोस या भार ओएस इसका नाम है, ठीक है। और ये पूरी तरह से कैसा है, स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो दोस्तों ये थे 21 जनवरी से संबंधित करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। ये रहा कल का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि किस देश के मिशेल सेंटियालिया ने मिरर टाइपिंग किताबें बनाकर के एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट था, इटली के थे मिशेल सेंटेलिया और इन्होंने क्या किया, मिरर टाइपिंग बना करके एक गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। और इसका जो आंसर है लगभग सभी स्टूडेंट्स ने सही किया, लेकिन मैं आपसे हर रोज कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर क्या करो। यह है आज का क्वेश्चन। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे मूल्यवान ब्रांड कौन बन गया? तो यहाँ पे जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और सभी लोग कोशिश करेंगे कि क्वेश्चन का आंसर करें। और दोस्तों कल संडे है और कल जो है हमारी यूपी करंट अफेयर्स की जो साप्ताहिक वाली वीडियो है वो इसी टाइम पे आएगी, तो सभी लोग उसे भी ज़रूर देखें। पूरे सप्ताह भर के जो भी यूपी से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे उनको हम उसमें डिस्कस करेंगे। आज का सेशन कैसा लगा, आज का वीडियो अगर पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें, सभी लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.